Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे वाई profit booking, बहुत इंपॉर्टेंट profit booking, क्योंकि जब तक profit बुक नहीं होता तब तक वो रियलाइज्ड गेन में कन्वर्ट नहीं होता, वो अनरियलाइज्ड होता है। तो जब आप बुक कर लेते हो तब वो आपकी पॉकेट में होता है, अदरवाइज वो मार्केट का ही है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं कुछ स्टॉक्स के एग्जाम्पल के साथ और क्यों ये स्टॉक का वीडियो इस टाइम पे आपके सामने आ रहा है। आप समझोगे, सीखोगे और प्राइस एक्शन में किस टाइम पे profit booking सही है, क्या हम बहुत दूर हैं, फ्रेश एंट्री वहाँ पे कैसी रहेगी, फ्रेश एंट्री किन जोन्स में आप एंटर कर सकते हो जो कि कम रिस्क वाली एंट्रीज होंगी, तो उन सारी चीज़ों को समझेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस सेक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। आपके सामने ये स्टॉक है। अब ये स्टॉक है, आप देख रहे होंगे कि सबसे पहले profit booking का जब भी हम जोन देखते हैं, एक लिक्विडिटी जोन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और उसके लिए हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट हाई एरियाज हैं, लो एरियाज हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे, आप ही नहीं, एक साइकोलॉजिकल ध्यान देना, क्या साइकोलॉजिकल फैक्टर है जो यहाँ पे आपके जैसे बहुत सारे लोगों को profit बुक करने के लिए कहता है। तो इसीलिए इन लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और बहुत सारे लोग जो ब्रेकआउट की सोचते हैं वो इन लेवल्स पे प्ले करने की कोशिश करते हैं। देख रहे हो, अब ये स्टॉक आया, ये इसका हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट जोन था क्योंकि एक बिल्कुल हाई, ये देख रहे हो दोनों स्विंग हाई यहाँ पे थे। तो यहाँ पे क्या होगा, profit booking. जो ब्रेकआउट का सोचेंगे वो यहाँ पे एंटर करेंगे और अपने आप को फंसा हुआ महसूस करेंगे। अगर ये स्टॉक का नाम है स्पंदना स्फूर्ति, इस स्टॉक के लिए अगर मैं कहूँ सबसे बेहतरीन एंट्री का टाइम जब ये 200 SMA को नीचे से पार करते हुए ऊपर आ रहा था, तो ये जोन जब साइकिल जस्ट स्टार्ट हो रही थी 550 560 का ये एक बेहतरीन जोन था। और अब ये पहला टारगेट का बुकिंग का जोन। अब आपको अगर मैं दिखाऊं इस स्टॉक की जो रैली है इन लेवल से, तो ऑलमोस्ट 50% के आसपास, मोर देन 50%, 40 से 50% के बीच अमूमन मान लीजिए, अगर आपने यहाँ एंटर किया तो और कम 40 लगा लीजिए, तो ये बेहतरीन रैली 40% की आपको देखने को मिली। लेकिन ये एरिया क्या है, स्मार्ट मनी का जोन। यहाँ पे क्या एक्सपेक्टेशन होगी, करेक्शन, कंसोलिडेशन। फिर अगला जो टारगेट जोन है इसका वो है ऑलमोस्ट 1100 के अराउंड का। लेकिन ये जोन भी आपके लिए फिर यहाँ पे profit booking. अब मैं आपको एक स्टॉक का, इसी स्टॉक का एग्जांपल देता हूँ। देख रहे हो, जब ये स्टॉक इन लेवल्स पे था 530-40 के लेवल पे, तो आपके सामने हम लेके आए थे। और I think ये वीडियो है अप्रैल समथिंग का, अप्रैल 11 का। तो अप्रैल 11 में अगर मैं स्पंदना स्फूर्ति की प्राइसिंग दिखाऊं आपको तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल जड़ पे, ये इस टाइप पे 540 के आसपास था।
बढ़िया, बहुत ही पॉजिटिविटी, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी और सीधे सीधे रैली आपको देखने को मिल रही। और 540 से ये 840 के आसपास तक गया, ऑलमोस्ट 830-40 के आसपास तक गया। लेकिन ये क्यों एरिया इंपॉर्टेंट है, profit booking क्यों करनी चाहिए? क्योंकि profit जब तक आपने बुक नहीं किया वो आपकी जेब में नहीं गया। हाँ, अगर आपका जो प्लान है, अब इसके बड़े टाइम फ्रेम्स को देखिए, अगर आपका प्लान है, देखिए ये मंथली का इम्पल्स रैली, फिर देखिए करेक्शन, हम इस इस पार्ट को अगर आप इस स्टॉक को देखोगे तसल्ली, अगर इस स्टॉक से समझोगे तो हम किस पार्ट को प्ले कर रहे थे इस रैली के बाद, इस करेक्शन को अंडरस्टैंड करके पहला टारगेट जोन, और उम्मीद करेंगे। अब ये रैली क्या होता है, कई बार ये रैली यहाँ तक की जैसे, तो छोटे टाइम फ्रेम पे क्या होगा, कंसोलिडेशन, करेक्शन, इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो this is called fractal nature of market. तो फ्रैक्टल नेचर को अंडरस्टैंड करते हुए इसको समझेंगे और यहाँ पे अपने रिस्क मैनेजमेंट को जो अगली अपॉर्चुनिटी आएगी वो बनेगी और उसके हिसाब से पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन आप देखिए कि किस तरीके से ये स्टॉक कितनी जल्दी अर्ली आपके सामने आया, जब एंट्री का मौका था उस टाइम पे आपके सामने आया और अभी के टाइम पे आप देख रहे हो कि कैसी सिचुएशन में है। मैं वीकली चार्ट आपके सामने रखूंगा क्योंकि वीकली चार्ट पे ये साइकिल स्टार्ट हो रही थी, हमारा टारगेट जोन था और आप उसके हिसाब से और ऊपर देखोगे तो जैसे मैंने कहा 1100 के आसपास का नेक्स्ट टारगेट है, उससे ऊपर का अगर आप देखोगे तो वो और ऊपर का टारगेट, ये स्पंदना। अब एक और स्टॉक का एग्जाम्पल लेंगे, हेरिटेज फूड। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट का सोचोगे तो कितना रिस्क है। देखिए हेरिटेज फूड जब साइकिल स्टार्ट कर रहा था डेली पे तो बहुत सारे कमेंट्स हमारे पास इसके आए थे और वो कमेंट जब आए थे तो ये प्राइस लेवल था 170-80 के आसपास का। बहुत ही बढ़िया साइकिल स्टार्ट कर रहा है, 200 एस एम ए से ऊपर साइकिल ये स्टार्ट हो रही है, पॉजिटिविटी की बात है। और अगर मैं देखूँ यहाँ पे आप वीकली पे देख सकते हो इसको, डेली पे देख सकते, मंथली पे देख सकते हो कैसी सिचुएशन है। एक इम्पल्स बनने के बाद देखिए एक हायर लो बना और उसके बाद ये मूवमेंट था और एक लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी थी। लेकिन यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, एंट्री तो हम बहुत नज़दीक कर रहे हैं, मतलब 200 एस एम ए के पास, लेकिन 200 एस एम ए जैसे हम बड़े टाइम फ्रेम की बात करते हैं, monthly, weekly, daily time frame की बात करते हैं, तो जैसे जैसे प्राइस 200 एस एम ए से दूर चला गया तो वो हमारे लिए रिस्की जोन हो गया। क्या हो गया? रिस्की जोन। अगर आप करंट सिचुएशन में देखोगे 200 एस एम ए की लाइन है 170 से 80 के बीच में और प्राइस यहाँ पे है ऑलमोस्ट 280 के लेवल पे, 100 पॉइंट ऊपर है, और आप सोच रहे हो मैं ब्रेकआउट को प्ले करूं, तो this is the most dangerous thing. क्या है डेंजरस थिंग? क्यों? क्योंकि ये तो टारगेट एरिया है और जो ब्रेकआउट वाले लोग हैं वो यहाँ पे ये टारगेट एरिया है। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि जब भी आप थोड़ा सा लंबे टाइम के लिए मार्केट में जा रहे हो, लंबे टाइम से इन द सेंस बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से मार्केट में जा रहे हो, तो 200 एस एम ए से जितनी दूरी ज़्यादा होगी वो रिस्क उतना ज़्यादा होगा। डेली टाइम फ्रेम पर अगर 200 एस एम ए से इतनी दूरी है तो।
अगर आपको यहाँ पे कोई चीज़ प्ले करनी है, समझनी है, तो उन करेक्शंस को यहाँ पे देखिए और इंतजार कीजिए, एटलीस्ट किसी टाइम फ्रेम पे तो ये 200 SMA के पास आएगा। तो जब ये 200 SMA के पास आएगा, चलिए डेली पे ये दूर निकल गया, अब हमारा दायरा जो है वो छोटा हो जाएगा, मतलब हमारे टाइम फ्रेम्स छोटे हो जाएंगे। या तो हम आवरली पे देखेंगे या 15 मिनट पे देखेंगे। लेकिन जब आप 15 मिनट की साइकिल के हिसाब से देख रहे हो तो बहुत ही छोटी साइकिल होगी, उसका रिस्क भी कम होगा, उस हिसाब से अपॉर्चुनिटी। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं, देखिए अलग अलग चीज़ों की हमने बात करी, लेकिन क्या आप यहाँ पे इस ब्रेकआउट को प्ले करोगे? कमेंट के थ्रू बताइए। क्या आप ट्राई करोगे इस ब्रेकआउट में रिस्क लेने का? ये है सीधे आग में हाथ डालने का, मैं कहूँगा पूरा ही आग में कूद जाने वाली सिचुएशन। तो इसलिए ये सिचुएशन हमें अवॉइड करनी होती, क्योंकि यहाँ पे अमूमन profit booking देखने को मिलेगा। हाँ, कंसोलिडेशन करेक्शन आएगी तो हमें छोटे टाइम फ्रेम पे जहाँ पे 200 SMA की साइकिल स्टार्ट होगी, that will be the positive part, फिर हम उसको देखेंगे, उसको समझेंगे। तो अभी देखिए एंट्री का बेस्ट जोन यही लेवल है, और अगर इसको और छोटे टाइम फ्रेम पर अगर आप देखते हो तो कहीं ना कहीं इसमें देखोगे तो आपको छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से चीज़ें देखनी पड़ेगी। तो हमने हेरिटेज फूड, स्पंदना स्फूर्ति आपके लिए एग्जाम्पल के लिए तौर पे प्रस्तुत किए थे, और आप देख सकते हो यहाँ पे ये ऑलरेडी स्पंदना स्फूर्ति किस तरीके से बहुत ही सटीक एंट्री के टाइम पे रडार में आया था, और उसके बाद देखिए पहला टारगेट इजीली अचीव्ड। अब करेक्शन कंसोलिडेशन होगी, फिर हम दूसरे टारगेट की तरफ, फिर करेक्शन कंसोलिडेशन होगी, फिर तीसरे टारगेट की तरफ। ये प्रोसेस का पार्ट है। तो दो स्टॉक मैंने आपके लिए इसीलिए एग्जाम्पल के लिए रखे थे कि ब्रेकआउट कितने खतरनाक हो सकते हैं, profit booking कितनी जरूरी होती है। कि profit booking क्यों, क्योंकि profit जब तक बुक नहीं किया तो अपनी जेब का नहीं है, वो मार्केट का ही है। कभी भी मार्केट, अगर मान लो मैंने यहाँ पे टारगेट लगाया था कि भाई ये जो पीक जोन है ये 830 का मेरा टारगेट है, और अगर मैंने नहीं बुक किया होता तो ये अगले दिन ही पूरा का पूरा 768 आ गया। इसका ये मतलब नहीं और ऊपर नहीं जा सकता, जा सकता है, बट अगर मैंने ये टारगेट लगाया तो जैसे हम स्टॉप लॉस के लिए कहते हैं उसी तरीके से profit के लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ जो है यहाँ पे निकालना ही है। जब आपको पता है पहला टारगेट जोन है, मुझे निकालना है तो निकालना है। वो आपकी स्ट्रेटेजी के ऊपर आप किस तरीके से उस स्टॉक में बने जा रहे हो, कि और आगे के लिए जा रहे हो, कितने लंबे टाइम के लिए आप जा रहे हो, कि आपका पहला टारगेट यहीं पर आपको बुक करके सारा निकलना है या 50% निकलना है, तो that is that will depend on your strategy कि आप हाँ उसमें क्या आपका टारगेट जोन है। तो फिलहाल फर्स्ट टारगेट अचीव हो गया तो निकलना सीधे सीधे लिमिट ऑर्डर के साथ, भाई ये टारगेट है निकलना है, क्योंकि यहाँ पे स्मार्ट मनी एक्ट करेगा, साइकोलॉजी फैक्टर सामने आएगा। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, शेयर कीजिए, आप लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.